कहते हैं ना, संगत से गुण होत है, संगत से गुण जात। अब समझ में आया ईरान के सर्वोच्च नेता खामनेई की बोली इतनी टेढ़ी कैसे हो गई है, वो भी बाइडेन के खिलाफ। अमेरिका को इस तरह की चुनौती तो सिर्फ उत्तर कोरिया दिया करता था। यूएन की एक बड़ी रिपोर्ट आई है जिसने बहुत बड़ा खुलासा कर दिया है, क्या अमेरिका संकट में है। तो वहीं दूसरी सबसे बड़ी खबर आ रही है अफगानिस्तान और भारत को लेकर। दोनों ने मिलकर अब पाकिस्तान को डुबोकर मारने का पूरा पक्का इंतजाम कर दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ राफेल से मुकाबला करने के चक्कर में पाकिस्तान के जे एफ सेवेंटीन और चीन के जे टेन हो गए धराशाही, लेकिन अमेरिका ने सीधे-सीधे पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन के इस्तेमाल करने से रोक लगाई। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार। चूहे के बिल में जब अनाज बहुत ज्यादा हो जाता है तो वह चूहा उछलना शुरू कर देता है। ऐसा ही कुछ ईरान के साथ हो रहा है। ईरान की बोली में वो नरमी खत्म हो चुकी है और यहाँ तक कि ईरान अब बाइडेन को चुनौती दे रहे हैं अमेरिका को। ईरान अब बाइडेन को चुनौती दे रहा है, अमेरिका को चुनौती दे रहा है, ठीक उसी तरह से जैसे उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग देते हैं। बाइडेन तो कोशिश ये कर रहे थे कि ईरान के साथ रिश्तों को संभाला जाए, लेकिन ईरान ने जलती हुई लकड़ी बाइडेन के गोद में डाल दिया है। अब तक यूएन में कोई परेशान था तो वह था अमेरिका नॉर्थ कोरिया को लेकर, क्योंकि खबर ये आ रही थी कि उसने कई घातक न्यूक्लियर मिसाइलें बनानी शुरू कर दी हैं और बनाकर रख भी ली हैं। यहाँ तक कि उसने अपने बैलिस्टिक मिसाइल के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बदल दिया है, अपग्रेड कर दिया है। अब बाइडेन को ये समझ में आएगा कि आखिर Trump क्यों 2018 में ईरान के परमाणु समझौते से बाहर हो गए। दरअसल Trump के निर्णय भले खुद के Trump के न हो, हो सकता है जो नीति निर्धारक होते हैं उनके हो, लेकिन उन्हें यह अंदाजा लग गया था कि ईरान कुछ ऐसा कर रहा है जो अमेरिका के लिए खतरनाक है। दरअसल ईरान और उत्तर कोरिया के बीच एक गठबंधन की रिपोर्ट आ रही है और यह रिपोर्ट सीधे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से आ रही है। आपको याद होगा हाल में खामनेई ने ये धमकी दिया था कि अमेरिका को जल्दी लौटना है तो लौटे, वरना बड़ा बुरा हाल होगा। तभी इस बात को समझ लेना चाहिए था कि ईरान के पीछे कोई ऐसी शक्ति है और वह शक्ति कोई और नहीं बल्कि उत्तर कोरिया है।
उत्तर कोरिया और ईरान मिलकर अब इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बना रहे हैं, जिसका सीधा निशाना होगा अमेरिका। यानी कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, इस नीति पर ईरान चल चुका है। हालांकि ईरान को समझना चाहिए कि जिस तरह से उत्तर कोरिया में भूखमरी और बेरोजगारी के हालात हैं, कहीं वैसा ही ईरान का न हो जाए। तो वहीं दूसरी तरफ चीन और पाकिस्तान मिलकर ये प्लान बना रहे थे कि किस तरह से ब्रह्मपुत्र नदी पर बांध बनाया जाए और इसका इस्तेमाल युद्ध के समय एक रणनीतिक हथियार के रूप में किया जाए। जब चाहे पानी छोड़कर बाढ़ लाया जाए और जब चाहे सूखा। वैसे भारत की बनावट इस वक्त ऐसी है कि चीन के लिए तो ऐसी कोई बड़ी व्यवस्था करना भारत के लिए मुश्किल है, लेकिन चीन अगर ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ बांध खोल भी देता है तो भारत में बाढ़ की स्थिति न आए, इसकी तैयारी जहां भारत ने कर ली है, तो वहीं अब भारत और अफगानिस्तान दोनों का गुस्सा सीधे-सीधे पाकिस्तान के ऊपर उतर रहा है। दरअसल इन दिनों अफगानिस्तान पाकिस्तान से बहुत ज्यादा परेशान है, जहां हाल फिलहाल में 50 रॉकेट पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान में दाग दिए गए, तो वहीं अफगानिस्तान यह मानता है कि उसके देश में जो भी विद्रोही गतिविधियां होती है उसके पीछे कहीं ना कहीं पाकिस्तान ही जिम्मेदार है। पाकिस्तान की वजह से ही अफगानिस्तान में शांति स्थापित नहीं हो रही है। वैसे अब अफगानिस्तान भी पाकिस्तान को जवाब देने लगा है, जहां सीमा पर उसके सैनिक जवाब दे रहे हैं, तो अब वहीं भारत और अफगानिस्तान ने मिलकर 286 मिलियन डॉलर के एक प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर दिया है और इसका लक्ष्य कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान ही है। दरअसल भारत और अफगानिस्तान के बीच ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस के दौरान एक समझौता हुआ है, जिसके तहत सहतूत डैम बनाया जा रहा है और इस डैम का इस्तेमाल दोनों देश जहां अपने-अपने फायदे के लिए करेंगे। जहां अफगानिस्तान के लोगों को पीने के लिए साफ सुथरा पानी मिलेगा, तो वहीं इस प्रोजेक्ट से सबसे ज्यादा अगर कोई दुखी है तो वह पाकिस्तान है, क्योंकि जिस तरीके से भारत ने अफगानिस्तान के अपने रिश्तों को मजबूत करा है, अफगानिस्तान में चीन और पाकिस्तान पैठ नहीं बना पा रहा है। कोरोना की वैक्सीन से लेकर दवाइयां तक भारत ने सब कुछ मुहैया कराया है अफगानिस्तान को, और इस बांध का भी इस्तेमाल रणनीतिक रूप से पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान की एक भी नापाक हरकत करने पर किया जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय वायुसेना में राफेल लड़ाकू विमानों की बढ़ती संख्या से चीन के जहां होश उड़े हुए हैं, तो वहीं राफेल ने एक बार फिर चीन और पाकिस्तान दोनों के सिर को झुका दिया है और उनकी नींदों को उड़ा दिया है। चीन की ये हालत हो गई है कि लद्दाख समेत पूरे बॉर्डर पर राफेल की उड़ान से ही दहशत में आ गया है चीन। और जैसे ही उड़ान की खबरें मिली वैसे ही उसने अपने जे ट्वेंटी स्टील्थ लड़ाकू विमानों को अपग्रेड करने पर काम शुरू कर दिया। अब जे ट्वेंटी अगर स्टील्थ है तो उसे अपग्रेड करने की क्या जरूरत है? सिर्फ राफेल को काउंटर करने के लिए 2020 के आखिरी महीनों में चीन ने जे ट्वेंटी विमानों के साथ एक युद्धाभ्यास किया था और इस युद्धाभ्यास में जो फॉर्मेशन बनाया था उसमें छह जे ट्वेंटी फाइटर जेट्स और एक एच सिक्स बम्बर्स के साथ फायर एक्सरसाइज की थी। इतने से भी चीन का मन नहीं भरा तो उसने पाकिस्तान के साथ मिलकर भारत के पश्चिमी बॉर्डर के करीब राफेल और सुखोई S U thirty M K I के विमान के खिलाफ भी लड़ाई की तैयारी को परखा था। चीन ने अब तक कुल 50 जे ट्वेंटी लड़ाकू विमानों का निर्माण किया है। इनमें से कुछ चीनी सेना के technical air combat development agency के पास हैं, तो बाकी भारत और दक्षिण चीन सागर में तैनात हैं। अब जितने भी जे ट्वेंटी विमान चीन बना रहा है उसमें वह अपने लिए एक विकसित जे टेन इंजन का उपयोग कर रहा है। वैसे इसकी खूबियों को बहुत ढिंढोरा पीट रही है गोबर टाइम, लेकिन जहां चीन चेंगदू जे ट्वेंटी को राफेल के मुकाबले में मानता है तो वहीं पाकिस्तान जे एफ सेवेंटीन को मानता है, लेकिन दोनों ने अपना असली शक्ल दिखला दिया। राफेल को भारत की जरूरतों के हिसाब से मॉडिफाई करके बनाया गया है। पाकिस्तान के साथ हाल ही में शाहीन युद्धाभ्यास के दौरान चीन के जे टेन सी और J eleven B fighter jets का इस्तेमाल करके ये कोशिश किया गया कि राफेल और सुखोई थर्टी को कैसे रोक सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल तब आ गई जब एक भी सिमुलेशन सही नहीं बैठा। न तो जे टेन सी कोई निशाना लगा पाई और न जे इलेवन बी। वैसे इस युद्धाभ्यास में पाकिस्तान अमेरिका के एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमानों का युद्ध इस्तेमाल करना चाह रहा था, तब अमेरिका ने सीधे-सीधे उसे मना कर दिया। जहां वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत पीओके हासिल कर पाएगा? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।